आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ ठीक है, देख़ा, सबसे वहले जान लेते हैं इन चारो set के वारे में कि कौन कौन से set होते हैं finite set वो set होते हैं जिसके अंदर finite number of element होते हैं यानि जिनको आप count कर सकती हो ठीक है, for example, 10 element है, 5 element है, 3 element है तो वो finite set होंगे बेरे infinite set वो होते हैं जिसके अंदर जो element होते हैं इसको count नहीं कर सकती है यानि जिसके अंदर infinite number of elements present होते हैं single dot set वो set होते हैं जिसके अंदर ख़ली एक element present होते हैं, ठीक है और none of these, तो देख़ो, 4 option given आपको तो बताना है, set, यह कि stack पर set है जिसमें, जो elements हैं, वो multiples of 5 आने चाहिए मेरे, ठीक है 30 and so on, इस सार के सार 5 के multiple हैं, ठीक है तो जो यह set होगा, वो count set होगा, वो हो जाएगा अपना infinite set क्योंकि इस set के elements सो count नहीं कर सकते हो कि कहा तक जाएगा अपनी ठीक है, क्योंकि multiple of 5 मेरे infinite number तक जाएगे multiple of 5 जो 5 जाएगे, तो इसके जो elements होगे वो infinite number of elements जाएगे, यानि जो यह set होगा, वो अपना infinite set होगा ठीक है, ओके, थेंकि फ्रेंट्स